या तो बेहद चाहो, नहीं तो भूल जाओ। ज़्यादातर लोग एक सवाल उठाते हैं कि हम इतनी शिद्दत से एक सपना देखते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, इतनी प्लानिंग करते हैं, लेकिन फिर भी हमारा सपना सच क्यों नहीं होता? चाहे वो आईएएस की तैयारी है तो हम आईएएस नहीं बन पा रहे, पीसीएस की तैयारी तो हम पीसीएस नहीं बन पा रहे, हमें कोई नौकरी चाहिए वो नहीं मिल पा रही, या ज़िंदगी में हम कुछ और करना चाहते हैं, अपना घर बनाना चाहते हैं, वो नहीं बन पा रहा, हमारा सपना पूरा ही नहीं होता। तो मेरा उनसे एक सवाल है, क्या आप अपने सपने को सच में बेहद चाहते हो? किस चीज़ से ज़्यादा चाहते हो? दोस्तों के साथ समय स्पेंड करने से ज़्यादा चाहते हो, सोशल मीडिया से ज़्यादा चाहते हो, तफरी करने से ज़्यादा चाहते हो, सोने से ज़्यादा चाहते हो, घूमने से ज़्यादा चाहते हो, किस चीज़ से ज़्यादा चाहते हो उस सपने को? आज मैं अपने इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि कितना चाहना होता है सपने को कि वो सच हो, वो बेहद क्या होता है जिस तरह के आपको सपने को चाहना होता है। इसके लिए एक स्टोरी सुनाती हूँ आपको। एक गुरु और शिष्य थे। शिष्य क्या थे कि वो वर्ल्ड वर्ल्डली शिष्य थे, मतलब ये नहीं था कि उन्होंने दुनिया छोड़ दी है, वो दुनिया में रहते हुए आध्यात्म या स्पिरिचुअल इवोल्यूशन चाहते थे, साथ में ये भी चाहते थे कि मेरे पास अच्छी नौकरी हो, अच्छा पैसा हो, अच्छा घर हो। और गुरु कहते थे इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर आप अपने लिए सुविधाएं भी चाहते हैं लेकिन आप अपना मन साफ रखना चाहते हैं, तो दोनों चीज़ें भी हो सकती हैं। तो एक दिन शिष्य गुरु के पास गया और उसने बोला कि गुरु जी, मेरा आपके साथ रखने का, आपका संगत रखने का फ़ायदा क्या है? मैं जो सपने देखता हूँ कोई पूरे ही नहीं होते, ना मुझे वैसा पैसा मिल रहा है, ना वैसी नौकरी मिल रही है, ना वैसा घर मिल रहा है, आखिर मैं करूँ तो क्या करूँ? आप कहते हो मेहनत करो, मैंने कहा हाँ ठीक है मैं मेहनत करता हूँ। आपने कहा खूब प्लान से चलो, मैंने वो भी किया। आपने कहा मन साफ रखो, मैंने वो भी किया, लेकिन मेरे सपने तो पूरे ही नहीं होते। तो गुरु ने कहा कि ऐसा करो, तुम कल आना, कल सुबह आना, हम लोग जंगल की सैर को चलेंगे और रात रास्ते में बातें होती रहेंगी और मैं तुम्हें बता दूंगा कि भाई क्या प्रॉब्लम है और तुम्हारी कोई Guru Mantra दूंगा, वो करने के बाद तो हो ही नहीं सकता कि तुम सफल ना हो, चाहे वो एग्ज़ाम है, चाहे वो कंपटीशन है, चाहे वो घर है, चाहे नौकरी, जो भी है, जो तुम चाहते हो वो हो जाएगा। अब शिष्य बड़ा खुश, उसने कहा यही तो चाहिए था, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे गुरुजी जो हैं वो बहुत पावरफुल हैं और अगर वो कोई मंत्र दे दें तो हो ही नहीं सकता कि मेरा सपना पूरा ना हो। अगले दिन जल्दी जल्दी उठ के शिष्य गुरुजी के यहाँ कि चलो गुरुजी जल्दी चलो। गुरुजी बोले अरे ठीक है, धैर्य रखो, थोड़ा सा ठंडी लंबी सांसें लो, थोड़ा आराम से चलेंगे। फिर खैर निकले दोनों सैर पे। तो गुरु ने शिष्य को पूछना शुरू किया कि भाई तुझे क्यों लगता है कि तेरे सपने पूरे नहीं होते? तो शिष्य ने बोला कि दस-दस घंटे तो मैं काम करता हूँ, उसके बाद मैं पूरे टाइम सोचता रहता हूँ कि मेरा ये सपना है और ध्यान भी लगाता हूँ और चीज़ें से ध्यान हटा के काम पे भी लगाता हूँ जो मुझे करना है, लेकिन पता नहीं क्या हो जाता है, लगता है कि हो जाएगा सच, हो जाएगा सच, और फिर होता ही नहीं है। बीच में कभी मुझे ऐसे अंदर से अपना उत्साह ख़त्म हो जाता है फिर कि कुछ हो नहीं रहा, तो फिर मैं कुछ कर भी नहीं पाता। तो गुरु ने कहा अच्छा तू ये बता, तू किस किस चीज़ से ज़्यादा चाहता अपने सपने को?
तो उसने कहा, शिष्य ने ये क्या पूछने की बात हुई, मैं तो सबसे ज़्यादा चाहता हूँ, मुझे तो यही चाहिए। तो गुरु ने कहा कि सुबह उठते ही तू सोचता है सपने के बारे में? शिष्य ने बोला, रोज नहीं तो कभी-कभी या अक्सर तो सोचता ही हूँ। अच्छा, जब तू कहीं खेत में होता है सोचता है, दुकान पे होता है सोचता है? हाँ गुरुजी, बीच-बीच में तो मैं सोचता हूँ। अच्छा, और शाम को क्या करता है तू? तो शिष्य बोला, कहीं इधर-उधर भी चला जाता हूँ, फ्रेंड्स के यहाँ भी चला जाता हूँ, लेकिन सपने के बारे में तो तब भी सोचता हूँ गुरुजी, ये नहीं है कि सपना छोड़ दिया मैंने। अब चलते चलते बातें करते करते एक नदी आ गई। तो शिष्य को लगा कि अब हम लोग वापस मुड़ जाएंगे या जंगल में किसी दूसरी तरफ जाएंगे, लेकिन गुरु ने कहा चलो नदी में चलते हैं, ये भी एक वो चीज़ है जिससे मज़ा आता है, थोड़ा नदी के अंदर चलेंगे मज़ा आएगा, इतनी गहरी थोड़ी है, चल। तो शिष्य ने कहा गुरुजी को तो सब पता है, तो चलो। अब नदी के अंदर घुस गए, चलने लगे, घुटने तक पानी आ गया, कोई बात नहीं, आगे चलते रहे, पानी चेस्ट तक आ गया। तो गुरुजी बस बातें करने में लगे शिष्य से कि भाई तू और क्या करता है, कहाँ तेरी कमी आ रही है। अब शिष्य सोच रहा है पानी तो यहाँ तक आ गया है, गुरुजी बोले ही जा रहे हैं, करना क्या है। तो डर के मारे कुछ पूछा नहीं कि भाई गुरुजी एक गुरु मंत्र देने आए, हो सकता है पानी के बीच में ही दिया जाता होगा, तो चुप रहा। अब हम और आगे बढ़े, गुरु शिष्य आगे बढ़े तो पानी यहाँ तक आ गया। अब पानी मुंह में जाने लगा तो शिष्य बोला कि गुरुजी क्या करें, वापस चलें, तो पानी मुंह के अंदर जा रहा है। तो गुरुजी ने क्या किया, झट से उसके सर पे हाथ रखा और उसका मुंह, उसका सर जो है पूरा पानी के अंदर डाल दिया। और वो हड़बड़ा के जो है शिष्य क्या कह रहा है, छोड़ो गुरुजी, छोड़ो गुरुजी, सांस नहीं आ रही है। गुरु ने छोड़ दिया, ऊपर आ गए, सांस आ गई। तो गुरु ने कहा चल तू बड़ा घबरा रहा है, वापस चलते हैं अब। तो दोनों मुड़ गए। शिष्य ने अंदर ही अंदर एक ठंडी सांस लेके बच गए। जैसे दो कदम आगे बढ़े, फिर गुरु ने उसके सर पे हाथ रखा, सर अंदर। अब तो शिष्य को फिर सांस आनी बंद, और शिष्य अंदर से तड़प रहा, चिल्ला रहा, छोड़ो गुरुजी छोड़ो, मेरे तो सांस आ रही नहीं आ रही, मैं तो मर जाऊंगा, मेरे तो पानी भर रहा है अंदर। तो गुरु ने नहीं छोड़ा, पकड़े रखा और शिष्य छटपटाने लगा, क्या कर रहे हो गुरुजी, मैं तो गुरु मंत्र लेने आया था, जान लोगे क्या। अब गुरु ने अचानक छोड़ दिया, शिष्य का सर ऊपर, लंबी लंबी सांसें ली, अपने आप को संभाला, अरे गुरुजी क्या कर रहे थे आप, मैं तो मर जाता। तो गुरु बोले कि जब तेरा सर पानी के अंदर था तो तेरी क्या तमन्ना थी, तू कितना चाहता था कि तेरे को मैं छोड़ दूं और तेरा सर ऊपर आ जाए, किस कदर चाहता था तू इस चीज़ को। तो शिष्य बोला मैं तो यही चाहता था, मेरे तो दिमाग में कोई ख्याल ही नहीं आ रहा था और मुझे तो लग रहा था मेरी जान चली जाएगी अगर मेरा सर नहीं ऊपर पहुंचा तो। तो गुरु ने कहा यही है गुरु मंत्र, जितना तब तुझे अपनी सांस चाहिए थी, अपना सर को पानी के ऊपर लाने की जो इच्छा थी कि और कुछ नहीं चाहिए, अगर ये नहीं मिला तो मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा, इतना चाहना होता है किसी चीज़ को, उसको कहते हैं बेहद चाहना। तो आज से याद रख, अगर जो कोई चीज़, कोई सपना सच करना है तो याद कर कि जब तेरा सर पानी के अंदर था तो तू कितनी बुरी तरह चाहता था कि तेरा सर पानी के बाहर आए, उतनी बुरी तरह चाहना है।
तो ये है Guru Mantra सफलता का। इस कदर बेहद चाहना इसको कहते हैं। अगर बेहद चाहोगे तो मजाल है सपने की कि पूरा ना हो, मजाल है कोई लक्ष्य जो आपको ना मिले, लेकिन बेहद चाहना है। और बेहद चाहने का यही मतलब है कि उसके बिना हमें लगे कि हमें सांस नहीं आ रही है। तो या तो बेहद चाहो, नहीं तो भूल जाओ। बहुत लोग बैठे हैं, अगर उन्हें ये Guru Mantra मिल जाए ना, बेहद चाहने लगेंगे। और आज इस वीडियो के बाद उन्हें ये Guru Mantra मिल गया है, वो चाहने लगेंगे। अगर खुद तुम उसको अपने को उस लेवल पे नहीं ला सकते कि बेहद चाहो, तो छोड़ दो और भूल जाओ, जाओ, फिर ये चीज़ आपके लिए नहीं है, फिर अपना कुछ और ढूंढो। तो बेहद चाहो, नहीं तो भूल जाओ। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं हूं Coach Anupma, फिर लेकर आऊंगी ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियो जिसको सुनकर आपके अंदर एक आग जगेगी कि मैं करूं, मैं कुछ कर दिखाऊं। नमस्कार।